साही बाबा चमतकार का था, पत्ना की रहने वाली रागिनी के घर में लंबे समय से परिशानी चल रहे थी, उनके घर में रोज कोरा मस्ता था रागिनी का कहना है कि ऐसा लगता था कि मानो अपने ही परिवार में लोग एक दुसरे केप खुन के पैसे हो गए है उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे तबी किसी ने रागिनी को साई बाबा की शरन में जाने को कहा रागिनी को एक मिनिट के लिए लगा कि ऐसी हालत में कोई क्या कर सकता है पहलो तो उन्होंने सला मानने से इंकार कर दिया बात में रागिनी को लगा कि एक बार साई का दर्शन करने में क्या दिक्कत है रागिनी बाबा के दर्शन के लिए शीडी पोच गई फिर क्या था बाबा ने रागिनी को अपनी शरन में ले लिया शीडी में बाबा ने रागिनी को साक्षाद दर्शन दिया बाबा ने उने गर जाने की सला दी रागिनी जब वापस पठना लोटी तो उनोंने साई बाबा की फोटो लगा कर पूजा करनी शुरू कर दी लगबक एक साल बाद रागिनी ने साई बाबा की एक मूर्ती स्तापित की धिरे धिरे आसपास के लोगों को साई बाबा के चमतकार का पता चला लोगों ने साई बाबा की पूजा करनी शुरू कर दी देखते ही देखते बाबा के दर्शें के लिए मंदीर में भीड बढ़ने लगी रागिनी को लगा कि उनकी मेनत सपल रही बाबा की भक्ती रास आई जब लोग इस मंदीर में अपना दुख दर्थ लेकर पहुशने लगे तो उनके साथ भी चमतकार होना शुरू हो गया इसलिए कहते हैं कि बाबा को मन से सादो उनकी खुरूपा जरूर होगी दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करे और इसी तरह की वीडियो चपको मिलती रहे उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके भी लाइकों को जरूर प्रेस करे ओम साही राम